नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल प्राव का स्वागत है आज बनाने जा रहे हैं वाइट सॉस पास्ता यह बनाना इतना में ज़्यादा हार्ट नहीं है बहुत असान तरीके से सीखेंगे यह रेसेपी बनाना तो आए बनाते हैं उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक सब्सक्राइब कर ले साथ में बैल आइकन प्रेस कर ले कि हमारे आने वरी वीडियो अब तक पहुंच सके मैंने पास्ता को बॉइल होने के चिरा दिया है देर यूश में थोड़ी से वाइल जिसे की चिपकेगी नहीं और आप किसी भी शेप की पास्ता ले सकते हैं इसे मि में चमच से कट करके दिखोंगी यह कट गई इसका मतलब कि यह पास्ता अच्छे से पक चुकी है अब ठंडे पानी से एक से दोबार वाश कर लेंगे पैन के गरम हो जाने के बाद दूंगी इसमे में एक से देर चमच बटर बटर के मेल्ट हो जाने के बाद दूंगी इसमे में एक चमच लासून इसके हलके से लाल हो जाने के बाद दूंगी इसमे में मोटे मोटे शेप में कटे हुए प्याज और शिम्ला मिर्च इन दुनों को देखे अच्छे से भूल लेंगे मैं यहाँ पे प्याज और शिम्ला मिर्च दी हूँ अगर आपके पास कोई दूसरी वेजी हो जैसे की कैरट, बेबी कॉंड, मश्रूम अगर यह सब वेजी हो तो आप इसमें टाल सकते हैं एक से दो मिनट चलाने के बाद इसमें दूंगी में आदी चमच नमक और इसे मिला लेंगे जब यह थोड़ी सी भुण जाए तो दूंगी इसमें आदी चमच काली मिर्च पाउडर इसमें थोड़ी सी निंगू को इस्कुरिस करूंगी शिम्ला मिच और प्याज अच्छे से भुण चुकी है इसे मैं अब निकाल लूँगी अब वाइड सास मनाने के लिए देरियू में गरम पैन में एक से दू चमच बटर जब बटर मेल्ट कर जाए इसमें दूँगी मैं एक से दीर चमच मैदा और इससे अच्छे से चला लेंगे मैंने इसे चार से पांच मिनट तक पका लिया हैं अब मैं दूँगी इसमें थोड़ी सी दूथ एक बार मैं सारी दूथ नहीं दूँगी क्योंकि इससे काठे आ जाएंगी इसमें इसलिए थोड़ी थोड़ी दूथे के इससे चलाती रहूंगी यह चैसे मिक्स हो चुकी है इसमें दूँगी मैं एक चमच नमक आदी चमच काली मिर्च पाउडर इससे देके मिलाएंगे अब सारा पास्ता देकर मिक्स कर लेंगे मैंने जो सिमना मिर्च और प्याज को भूनके रखा था वो इसमें डाल लूँगी अब दूँगी इसमें मैं थोड़ी सी चिली फ्लेक्स अगर आपको चीज खाना पसंद है तो आप इसमें थोड़ी सी चीज भी दे सकती है जिसे कि यह इसकी बहुत ही अच्छी टेस्ट आएगी देख रहे होंगे कितनी क्रीमी सी लग रही है तो यह सर्फ करने के लिए बिल्कुल तेयार है अगर आपको वाइट सौस पस्ता पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कैसी लगी आपको हमारी यह रेसिपी तक्यों सुमच फर वाइखगी